अब भी हम पहले पार्ट में अगर आप फर्स टैम ये चैनल पे देख रहे हो कोई वीडियो तो बेटा अपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो प्लीज सब्सक्राइब कर लो इस वीडियो का इस Marathon Revision का 4th chapter का पहला पार्ट देखने के लिए अब description box में चेक कर सकते हो playlist का में एक link दिया है वो link पे जाके अब बाकी chapters के revision ये chapter का पहले part का revision जीसमें हमने risk assessment पुरा-पुरा cover किया है वो देख सकते हो चलो guys without taking too much time quickly move to your next part of this particular chapter that is your internal control तो हमने देघ लिया था सर, Risk Assessment and Internal Control, यह दोनों साथ साथ में आएंगे, क्यों? Because Internal Control का डोल तभी आता है, जब मिरे Risk को mitigate करने की जरुड़त पड़ती है और Internal Control का definition कुन सा standard बताता है? तो risk के लिए दो standard देखेते हमने, सही है, एक 315 और 330, इसके पहले पार्ट में में cover कर चुका हूँ, 315 identify and assessment of risk के बारे में बात करता है, बलकि ये identify and assess risk के लिए, सर हमने auditor ने क्या करना चाहिए, उसके response से स्कून बताता है, एसे 330, अभी एसे 315 ही अपने को बोलता है कि सर, internal control क्या होता है, तो एसे 315 ने internal control का definition दिया है, ये कभी जिन्दगी में बुलना मत, सही है, तो आपको जब भी कभी internal control का कोई question आया, you need to mention this definition, तो you should refer, आपने refer करना चाहिए, एसे number 315, सर, mandatory है क्या, इसे के number refer करना examination में, not at all, mandatory तो नहीं होता सर, कोई चीज, but basically, ये सब चीजे छूटी-छूटी-छूटी-छूटी, जहां तक आप 100% sure हो, तभी, तभी ये चीजे आपकी और ज़्यदा impact rate करेगी paper में, आपको ज़्यदा marks मिलेंगे, सही है, clear with this, तो अच्छे स risk, और mitigate करना मतलब क्या? Pravind करना, तो detect करके correct करना, क्या बूले? Prevent करना, मतलब कुछ risk गड़ित होने के पहले ही, कुछ risk, actual में exist करने के पहले ही, Sir, उसको क्या करें? उसको पहले ही prevent कर दे, कि जो होने से पहले ही smell and prevent कर दे, नहीं तो, Sir, होने के बाद, पता लगने के बाद क्या बोलता है फड़ा फट देखलो स्क्रीन के ऊपर क्या बोल रहा है सर डिफाइन भाई एसे 315 315 मुझे मेरे साथ बूलो गया मेरे साथ बोलो गए तभी रिविजन बहुत बढ़िया होने वाला है एसे 315 अडेंटिफिकेशन और एसेस्मेंट आफ रिस्क आफ मटेरियल म स्कूर्ण से बना हुआ है सर इने इन गेट करने के लिए इसे 315 का इंटेर्न पर डेफिनेशन क्या बोलता है वो बोलता है कि सर इंटेर्नल कंट्रोल माने इसा कोई प्रोसेस जो डिजाइन किया है इंप्लीमेंट किया है एंड मेंटेन करता है कों बाइटी सी डबली जी टोजे चार्ज विद गवर्नांस ऐसे बंदे कंपनी के जिनके पास पुरा गवर्नांस पावर है उसके बाद में मैंनेश्मेंट टॉप मैंनेश्मेंट मिडेल मैंनेश्मेंट कंपनी का बड़े बड़े लोग जो डिशीयन मेंकिंग का पावर करते हैं अदर परसनल कुछ इंप्लाइज ऑफ दर कंपनी सही है लोगर लेवल जो एक्जिकिविशन करेंगे तो यह सब लोग इसा कोई process design करते हैं इंप्लीमेंट करते हैं इंप्लीमेंट कर दिजाइं करना मतलब बनाया process करना जरूरी है ना पहले दिन देखा सर बहुत जोरो शोरो से फॉलो कर लिया सेकेंड डे सर दस धंडे का प्लाइन आठ गंटे पे आ गया थर्ड डे सर आठ गंटे का चे गंटा हो गया क्या सर डी मोटिवेशन नहीं वहिया यह एक्जिक्यूशन करना वह जरूरी है जब आ जाने की दिन रहा तु चलेगा नहीं उसको मेंटेन करना जरूरी है मतलब हर रोच हर रोच तुमको प्लाणिंग में में मेंटेन करना पड़ेगा वह जो डे एनी प्रोसेस फॉलोड वाइड बई टीची डेव जी एनी प्रोसेस डिजाइन, इंप्लीमेंटेड एन्टेड वाइड़ टीची डेवलीजिय मेंजमेंट अधर पॉर्सरनल किसके लिए टू प्रोवैड ज़िज़नेबल ए्शूरंस क्या प्रोवैड करना है कि जन्दगी में कोई नहीं दे सकता हम तो एशूरंस देंगे तो प्रोवैड जनेबल एशूरंस अबौड़ ऑचीवमेंट ऑफ एटीटीज ऑब्जेक्टिव किस बात के लिए सर के एंटीटी के objective जो गोल से mission है उसको अचीव करने के लिए सर कर रहे है with regard to किस बारे में गोल से सर पहला पहला reliability of financial reporting कि जो मैं financial reporting करूंगा जो मेरे financial statement बनेंगा अभी मैं company के साथ से बुल रहा मेरी company जो मैं financial reporting करूंगा वो reliable होना चाहिए इस purpose के लिए यह objective के लिए मैं यह process design कर रहा हूं implement कर रहा हूं समझ रहे हो next effectiveness and efficiency of operation जो भी मेरे company में काम होगा operations होंगे वह effectively perform के जाएंगे and efficiently भी perform के जाएंगे effectiveness मतलब quality of work efficiency मतलब कितने जल्दी काम कर रहे हों कितने time में काम कर रहे हो कितने समय में कर रहे हो जोर नॉर्मल से ज्यादा तो टाइम नहीं लग रहा है वो हुआ efficiency next safeguarding of assets मतलब assets का safeguarding करना कुछ गलत तरीके से सर उसका use ना हो जिस purpose के लिए उसका use है उसी purpose के लिए हो effectively use हो efficiently use of assets हो and next point compliance with laws and regulations जो मेरे company के लिए laws and regulation applicable है उन्स सब को comply करने के लिए तो basically चार परपर मेरे साथ पड़ा पड़ावट बोलोगे according to एसे 315 internal control is the process is the process that is designed implemented and maintained by the T.C.W.G. management and other personnel क्यों तो provide the reasonable assurance किस बात कर reasonable assurance to achieve the entity's objectives achieve the entity's objectives पस किस regarding entity's objectives regarding the पहला चीज़, reliability of financial reporting, second चीज़, effectiveness and efficiency of operations, third चीज़, safeguarding of assets and fourth point compliance of laws and regulation are you guys getting both important definition internal control का अच्छे सी याद रखना MCQ में भी सर इसके उपकोई question बन सकता है 315 ऐसे का number याद रखना because ऐसे 315 हमारे दिमाग में आता है तो रिस्क आ जाता है बट रिस्क के साथ में internal control का definition भी वही standard बुलता ही यह दहन में रखना पड़ेगा, चला, next point सर जब internal control बोले तो इसका objective क्या है सर अभी हमने देखा definition में तो उसी business पर हम आगे थोड़ा आगे जाके बात करें internal control मेरे business में मैं इसे processes लगाऊंगा तो किस objective से लगाऊंगा मुझे क्या achieve होने वाला है क्या objective के साथ मुझे वो internal control design करने पड़ेंगे पहला पहला objective management का general and special authorization very important चीज़ जब मैं internal control बोला तो जब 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 जो जो मेरे business में transactions execute होंगे वो सभी transactions के लिए आइदर management का general approval होना चाहिए नई तो सर special approval होना चाहिए general and special authorization approval मतलब क्या general मतलब से daily business मैंने बोल चुका हूँ कि revenue का transaction ये एक बंदा है ये बंदा approve करेगा बस खतम authorization of performing revenue transactions or accounting of the revenue transaction with one of the personal employee को मैंने responsibility दे दिया general authorization दे दिया कि वही तु सब revenue के interest करेगा पट उसी के साथ condition डाल दिया कि अगर revenue का एक transaction का amount मेरे 10 लग के उपर चला जाए तो तेरे approval के बाद और एक special approval लगेगा special authorization रहेगा तेरे उपर के बंदे को senior बंदे को उसको बोले special authorization in specified cases समझे तो पहली चीज़ जब भी मैं internal control मेरे business में design करूंगा implement करने के लिए maintain करने के लिए मैं उस internal control में मैं पहला चीज़ implement करूंगा objective implement करूंगा क्या कि management general and special authorization for execution of transactions very important चीज़ विकाज अगर यह नहीं हुआ भी तो fraud होने का chances बहुत जदा है कोई भी बंदा आएगा revenue का इंट्री करके जाएगा इसा थोड़ी ना चलेगा नहीं सर कोई general specified person हैंगे वही सर उसकी entries कर पाएंगे अपने इसमें clear with this एक दम अच्छे से समझ गए आपको है ना चलो नेक्स पॉइंट सर यह authorization हो गए है मतलब क्या इंशोर कर रहे मुझे बताओ कुन सा assertion हमें इंशोर कर रहे इस चीज़ के साथ validity of transaction वाली ट्रांजेक्शन होगा नहीं तो कोई गलती करेंगा तो उसको rectify किसे करें तो उस गलती होने का चांसे किस बात का गलती सर accuracy का गलती हो सकता है तो मुझे देखना पड़ेगा जब भी में internal control मेरे system internal control का मेरा system बनाओ मेरे business में तो I need to ensure all transactions recorded at the appropriate accounts look at this appropriate accounts with the correct amounts and in the correct accounting period बेटा मुझे फटापड बताओ के कौन से तीन assertions यहाँ पर हीट हुए है इस particular इस में appropriate accounts बुला मतलब classification correct amounts बुला accuracy and correct accounting period मुला मतलब cut-off समझे तो पहले validity ensure करना internal controls बनाते समय सेकेंड चीज़ मुझे तीन और assertions ensure करने पहला classification of transaction second correct amount मतलब account accuracy of transactions and third correct accounting period में बुक होना चाहिए मतलब cut-off assertion are you guys getting within a framework of applicable FRF recognized accounting policies कि जो भी recognized accounting policies है जो भी applicable financial reporting framework मेरे entity को applicable है उसके हिसाब से जो amount होना चाहिए जो period होना चाहिए and जो account होना चाहिए यह सब सही होना चाहिए यह मैं ensure करूंगा through my internal control इसका यह मेरो objective रहेगा perfect third objective assets are safeguarded from the unauthorized access use or a disposition कि जो भी मेरे business के assets है by transaction का ensure कर लिए अपने major सभी assertions अभी से हम ensure करेंगे कि जो भी मेरे assets है business के उसका सही तरीके से use होगा है so those are safeguarded उसका कोई सर जोल नहीं हो रहा है तो safeguarded from what पहला unauthorized access कि वो asset कोई बंदा ऐसा बंदा है जिसको मैंने authority दिया है वही बंदा use कर पाएगा वही बंदे को access रहेगा कोई और नहीं use कर पाएगा third second use of that and disposition वो asset को कोई सेल कर दे नहीं तो जो बंदे को dispose of करने का right है वही बंदा कर पाएगा and fourth is physical verification of assets at reasonable intervals मुझे बोलो जब मुझे assets का safeguarding करना ensure है तो इसके आगे जाके मैं देखूंगा कि सच में हुआ या नहीं तो इसलिए I should have the control कि भाई मैं चेक कर लूँ कि मैं कुछ period पे कुछ reasonable interval पे मैं सच में जाके देख लो physically verify कर लूँ कि मेरे assets सही है या नहीं इस तो यह चार पॉइंट्स बोट अच्छे स्रेया अधना बेटा objectives of internal control में सबसे पहला point मेरे साथ बोलोगे चलो management general and special authorization for the execution of the transactions next point यह कुछा assertion ensure करता है पहला validity seconds all the transactions are recorded at the correct amounts with the correct account and correct in the correct accounting period मतलब तीन assertion sir correct amount बुला तो accuracy correct accounting period बुला मतलब sir क्या हुआ इन the correct accounting period cutoff answer with the correct account in the correct account मतलब sir classification सही है within a framework of applicable financial reporting framework and applicable accounting policies उसके बाद में third point assets are safeguarded from the disposition use answer क्या unauthorized access and last point physical verification of assets कुछ reasonable time period मुझे interval पर करना पड़ेगा ताकि मैं यह सब चीज़े ensure कर पाऊंगा यह चार objectives के साथ में मेरे internal controls बनाऊंगा कोन किसके साइड से बात कर रहे हैं यह सब चीज़े बोले मुझे यह सब चीज़े बात ओर रहे ही sir management साइड से यह internal controls बनाएगा कोन management तो management ने चार objectives ensure करने है सही management के चार objectives रहेंगे अब यह अपने को देखना है management ने यही objectives के साथ बनाएं क्या अगर नहीं बनाएं कोई भी objectives में से missing है तो वो अपने लिए risk बन जाएगा सही audit में और वो risk को ensure करने के लिए अपने को management से inquiry करना पड़ेगा पूछना पड़ेगा कि सरी रिस्क केसे करते हो आप लोग कैसे इसके उपर आपका control है सब्सक्राइब नेक्स्ट सर इंटर्नल कंट्रोल बढ़िया हो गए अपने को समझ गया सर इंटर्नल कंट्रोल से बहुत अच्छे इंटर्नल कंट्रोल पड़ते समय हमने डेफिनेशन 315 का क्या बूला सेकेंड लाइन सर यह तो एक प्रोसीजर होता है पहला लाइन क्या बूला प्रोसीजर होता है जो डिजाइन करेंगा क्यों 100% assurance नहीं दे सकते सर क्या जिन्दगी में प्रोब्लम है कि 100% assurance नहीं दे सकते तो मने बोल दिया बच्चा टेशन मतले क्यों नहीं दे सकते में बतादा हू तुझे उसका रीजन है limitations of internal control नीचे तो next point पड़ेंगे very very important question for the examination perspective mark this as a BER mark कर दो इसको BER limitations of internal control ति क्या limitations से sir internal control के जिसके वजे से we cannot provide the company cannot provide the 100% reasonable absolute assurance और auditor क्यों 100% absolute assurance control के testing पे भी नहीं प्रोवाइड कर सकता what is the issue तो वो है limitations of internal control sir कितने भी आप internal controls बना दो it will provide you only reasonable assurance IC can provide only reasonable assurance यह सबसे बड़ा sir अपना issue है उसके बाद में sir क्यों ऐसा हो सकता है because controls perform करने वाला भी कौन है भाया human being है तो human error possible है second control जब perform करेंगे तब कुछ judgment लेंगे जब design करेंगे तब अपने सोच पे तो अलग-अलग बंदा अलग-अलग सोचता है और अलग-अलग बंदा जब अलग-अलग सोचता है तो हर एक का judgment अलग रहेगा तो human judgment है sir, human judgment in decision making वो faulty हो सकता है, errors हो सकता है एक ने जो सचा वो उसके experience के बेचिस पे उससे 10 साल ज्यादा experience वाला बंदा अगर बोलता है कि वह यह चीज है तो in that case उसका experience matter करता है न तो इसलिए क्या बोले sir यह faulty और error in judgments हो सकता है and that's why yes sir, internal control अपना सिर्फ reasonable assurance प्रोवाइड करेगा पहला point हमने देखा and second point हमने देखा कि sir, human judgment involved होता है clear with this in decision making third is lack of understanding the purpose very very important point बाई जो बंदा यह internal control को establish कर रहा है सही है मुझे मेरा company है अभी मुझे internal control setup करना है मेरे business में बाई मुझे purpose ही नहीं पता मैं internal control का process बना रहा हूँ कि एसा एसा होना चाहिए बाई मुझे purpose ही नहीं पता कि this is what my purpose उसका मुझे पूरा understanding ही नहीं है 100% नहीं है मुझे थोड़ा थोड़ा पता है थोड़ा थोड़ा पता रहने से पूरा process कैसे अच्छे से design कर पाएगा नहीं तो in that case अगर lack of understanding of purpose है because ineffective use of exception reports by a person who reviews those reports without understanding its purpose very important thing क्या बोले इसका एक example ले लो बहुत important चीज़े आपको बन सकता है के scenario form में यह थर्ड वाला point बहुत important है मैंने बोला sir मेरे इसमें एक report निकलता है system से यह मेरा system है यह मेरे system से कोई report निकलता है बेटा जिसका नाम मैंने बोला कुछ sir exception report सही है अब यह मैंने बोला एक manufacturing company है जहाँ पर कोई एक report निकलता है ABC और यह ABC report मुझे बताता है कि system में क्या क्या एसे error से जो system identify करता है errors identified by system इसा होता है sir system ही error identify कर देगा yes होता है कई सारी जगा पर errors identified by system because cross checking रहेगा ना तो system में भी cross check controls रहेंगे अगर system में cross check नहीं हो पाया तो error देगा system अपने को एक report के through and daily basis में मैं एक report generate करूंगा और वो report में मुझे errors पता चलेंगे कि ऐसे इतने transactions में errors मिले समझ रहे हो और यह मैंने देखा है manufacturing company में होता ही एक इसा report ओके एक जगा पर मैंने देखा था manufacturing company में audit करती समय और वो report का use भी होता है बहुत important report रहता है जो production line पे अपने कुछ errors होते है consumption of inventory का तो उसके regarding error देता था तो अभी समझ लो यह errors तो मिल गए system के इस report से बड़ अपने को समझ ही नहीं रहे है कि system का report क्या क्या बोलना चाहता है अभी जो बंदा इस report का use कर रहा है वो बंदे को पता ही नहीं कि यह इसमें जो बोला है इसका मतलब क्या होता तो इसमें से जो errors बता चले उसको सर वो केसे कंट्रोल कर पाएगा अगर उसको report ही नहीं समझता तो इन दाट केस सर अपने इस यह बंदा इसका report का review कर रहा है उसको ineffective use हो रहा है सर मतलब वो effectively use नहीं कर पारा यह report को अच्छे से यूज नहीं कर पारा विकोज उसको report का 100% ग्यानी नहीं नहीं तो यहाँ पे सर मेरा internal control यहाँ पे internal control है ना कि यह report यह बंदा review करेगा उसके बाद मैं reporting करेगा किसी और बंदे को अगर मैं बुलू यह बंदा ही अच्छे से understand नहीं कर पता तो खाक और रिपोर्टिंग करेगा और जो रिपोर्टिंग करेगा और कंप्लीट होगा एक्किरेट होगा इस बात कि क्या गैरेंटी नहीं है इसलिए लिमिटेशन बनता है गैट्र जब मैंने बोला कि internal control बहुत बढ़िया बात है मेरा एक process revenue का उसके बाद में क्या होता है देखो सबसे पहले मेरा customer से purchase order आता है देन उसके business पर मेरा sales order बनता है देन सर मैं invoicing करूंगा देन dispatch होगा and receipt आएगा dispatch invoice में साथ में लेता हो जब dispatch करेंगे तबी invoicing बनेगा and then sir मेरा क्या हुआ receipt आएगा अब अगर मैं बोलू किसी एक ही बंदे को मैं सभी procedure के लिए विठा दू तो नहीं चलेगा sir because वो जोल करने का probability बहुत ज्यादा है कि पूरे process में वो जोल कर पाएगा since उसको start से लेके end तक उसी को authority है तो यहाँ पे PO के लेने के लिए an SO बनाने तक का responsibility मैंने किसी एक बंदे को दिया invoice dispatch का responsibility मैंने किसी एक बंदे को दिया receipt का responsibility मैंने किसी एक बंदे को दिया तो पूरे process का duty I have segregated between these three people इसको बोलते है segregation of duty very very important control in order to minimize the risk of fraud fraud का risk कम करने के लिए यह control काफी जदा important है segregation of duty का तो यहाँ पे क्या हुआ अभी देखो इसके बाद में क्या हो सकता है मैंने बोला मैंने segregation of duty क्या है यह तो एक control हो गया सही है मैं आपको maker checker बोलता हूँ दो मिनिट रुको मैंने बोला कि segregation of duty एक मैंने control बिटा है कि मैंने risk को mitigate करने के लिए control रखा सबको अलग-अलग responsibility दिया सब अलग-अलग बंदे लगा है बट भाई अगर यह बंदा इससे बात करे यह बंदा इसको लालस दे और सब जन मिलके अगर collusion करे collusion among people तो possible है न अभी भी तो यह control भी सर possible है यह control भी means होना possible है क्यों collusion among people will lead to this risk and यही सर possibility है तो इसी वज़े से मेरा next limitation बन जाता है इसका काम चेक करने वाला कोई और बंदा इसका काम चेक करने वाला कोई और बंदा हर एक बंदा उसका काम चेक करने वाला कोई और बंदा है तो यह जो पहला बंदा है जो काम कर रहा है उसको बुले maker यह second बंदी को बुले checker यह हुआ maker यह हुआ checker यह हुआ maker यह हुआ checker clear with this are you guys getting इसको बोलते मेकर चेकर सिस्टीम ताकि इसने कुछ गलती कर दी तो भाई यहाँ पर पता लगे नौ इस is the second control maker चेकर सिस्टीम समझे clear with this तो यह difference होता है SOD and maker चेकर में tension का काम नहीं है सही है एकदम easy है समझने के लिए logical भी है sir समझते हो चलो बेटा next point discussion करेंगे कहा पर कही है मेरा screen यह मेरी बात सुनता नहीं चलना बेटा अरे चल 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 अभी उसके बाद में management override of control management override of control क्या हो सकता है sir management override of control मतलब sir कि जो बंदा सबसे ज्यादा responsible बंदा है hierarchy रहता है ना मेरा director उसके बाद में senior manager उसके नीचे senior manager then manager then sir executive assistant manager and then sir executives ठीके अभी यह बंदे के पास पूरा responsibility है यह बंदे नहीं पूरा control design किया हुआ है now what happened look at this जो बंदे ने control design किया उसको पूरा control का in and out पता है कि वो control कैसे sir तोड़ सकते है उसमें क्या loophole से यह भी उसको पता है अगर इस बंदे को फ्रॉड करना हो तो वो बंदा नहीं कर सकता वो फ्रॉड absolutely कर सकता तो now he can override the control override मतलब क्या control को तोड़ के चला जाना sir control को तोड़े simple example यार अगर मैं बोला कि sir पूलीस ने रूल बनाया पूलीस ने रूल बनाया कि sir mask पेन के जाना है अभी यह line क्रॉस ही नहीं कर सकता कोई mask पेने बिना भाई भाई जिसने रूल बनाया वो खुदी without मत जा रहा है तो मैंनेजमेंट ओर्राइड ऑफ कंट्रोल सिंपल सी बात है चल तो यह चीज़े हो गई clear विद इस तो यह अभी किसी का judgment 100% करेक्ट नहीं होता सही है और इसलिए हम रिजनेबल एक्षूरंस देते हैं नेक्स पॉइंट लिमिटेशन इन केस ऑफ स्मॉलर इंटेशन वेरी वेरी इंपोर्टन कोश्यन फॉर एग्जामिनेशन पर्स्प्रेक्ट्टिव ऑन सिक्स नमबर कि सर चोटे चोटे इंटेशन बन सकता आपके एग्जामिनेशन में क्या कि एकदम छोटा इंटेटी है जिसका टर्नोर्व होती कम है एकदम छोटा है सर उसका बिजनेस ज्यादा कुछ एक्सपांडेड भी नहीं है तो इन डाट केस उसको इंटर्नल कंट्रोल का अप्लिकेशन करना जरूरी है क्या तो उसके लिए क्या-क्या लिमिटेशन बनेंगे तो वेरी इंपोर्टन तिं इसमें है तो मेरे इसमें मान लोग दस इंप्लोईज है सिर्क अभी दस इंप्लोईज के विसमें मैं केसे पूरा प्रोसेस बीटा सकता हूं छोटा एक जनरल स्टोर है या किराना का शॉप है उसमें दस बारा इंप्लोईज है कम एंप्लोईज के केस में नहीं कर सकता विकॉज सर यही तो इशूज है लिमिटेशन ऑफ कंड्रोल फीव एंप्लोईज होते हैं सेग्रिगेशन ऑफ डुटी इस डिफिकल्ट और नहीं लगा सकता एक प्रोसेस को में चार बंदे नहीं लगा सकता सर यहाँ पर डिफिकल ले लिया because this is very important question समझ लिए यहाँ पर मैंने बुला third point पर के सिनारियो बन सकता है और six point पर के सिनारियो बन सकता है समझे बाकि fourth point पर भी बन सकता है collision among people बट वो थोड़ा advanced level का के सिनारियो हो जाएगा तो मैं नहीं बोला बट ठीक है आपको concept समझ गया है even if के सिनारियो कोई financial statement level का risk identify करता हो look at this very important thing कि जब मैं financial statement level के risk identify करूंगा सबसे पहला risk कर दो लेवल पे रिताइक overall एफस लेवल और सेकंड मेरा अपकोड़ी लेवल और एसरिशन लेवल सभी आपकोड़ी माने जो बच्छा नया है उसने पहला पार्ट नहीं देखा इस सेशन के रिविजन का तो बेटा वह पहले पार्ट में मैंने बुला था अपकोड़ी account balance classes of transaction and disclosures ठीक है आबकोड़ी a b c o t d s चीक है तो यह पता लग लेना चलो मैं क्या बूल रहा हूं whenever I am assessing the risk relevant to financial statement मैं कुछ risk को assess कर रहा हूं कि वह यह risk मेरा केसा है सही है तो वह risk assess करते समय क्या-क्या controls में धन में लूँगा कुन से-कुन से controls का testing करना चाहिए तो sir मैंने एक चोटा business देखा मैंने एक business देखा वह business में काफी सारे controls है क्या बूला कि इत्ते सारे sir मानलो कोई काफी सारे control से मेरा control 1, control 2, control 3, control 4, control 5, control 6, control 7, control 8, control 9 आपकी मर्जी होगी तब तक control को लेके चले जाना मुझे कोई फरक नहीं बढ़ता क्या बूला देखनो कि sir यह control 1, 2 & 3 यह बात करता है मेरे revenue के regarding ठीक है और यह revenue के regarding जो control है ठीक है चलो मैं बूला यह control 8 & 9 जो है यह मेरा बात करता है कोई sir production के process के regarding प्रोड़क्शन के regarding production process उसके बात में यह जो मेरा control है इस बात करता है मेरा budget के regarding कि business में budget बनता है नहीं भाई सिख्या हो ना आप लोग तो budget के regarding उसके बात में यह जो मेरा control बात करता है यह मेरा बात करता है purchase and expense के regarding purchase expense and others purchase and others बोल देता हूड रख ले ठीक है अभी मैंने बुला सर ये से control से अभी अच्छे से जान दू बेटा एकदम अच्छे से जान दू है मैं बहुत अच्छे दो बड़े point या पर आपको बुलने वाला हूँ कि सर अभी मैं audit करनी गया इसे company का जहाँ पर मुझे इत्ते सारे controls देखे तो now how I should consider इसमें से कौन से control चेक करने या कौन से नहीं करने या सभी control चेक करने मुझे बोलो फटाफट सभी control चेक करने की जरुरत पड़ी क्या इस case में आपने case में है विल्कुल भी नहीं सर क्यूं कुछ इसका मेरे financial statements पर इंपक्त आएगा या बोले इसा control कि जिसका मेरे financial statements पर इंपक्त आएगा operational नहीं आता सर तो एसे सर अभी मुझे बोलो जब मैं stat audit कर रहा हूँ statutory auditor मैं आभी स्पेसिफिकली बात कर रहा हूँ statutory audit statutory audit के case में auditor को opinion देना पड़ता है अगर स्पेसिफिकली section 143 के इसाब से requirement है IFC opinion की आपने अगर पढ़ लिया होगा section 143 company audit का revision तो देख लो बेटा IFC opinion का requirement होता है कुछ specified class of companies को अभी IFC का form क्या होता है सर यह होता है internal financial controls look at this very important thing तो सर auditor को कौन से controls पर opinion देना पड़ता है only sir financial controls तो operational controls का testing करना जरूरी है क्या auditor को बिलकुल भी नहीं sir operational controls नहीं check करने सिर्फ financial control चेक करने अभी next point financial में देख लो अभी पहले तो identify कर लो सर यह जो मेरे इतने यहां पर controls है इसमें से सर कौन से operational है कौन से financial सबसे पहले सर revenue मतलब financial है या operational है एकदम simple बात सर यह financial control है production process financial या operational है यह भी financial हो सकता है इसमें operational भी हो सकता है we have to check it out कि financial है या operational है next budget यह तो पुरा operational control है सर purchase and others बोलू तो यह पुरे financial controls रहेंगे others में operational आएंगे क्या पता नहीं सर यह देख सकते है सर इसमें financial भी हो सकता है operational भी हो सकता है बट purchase तो मेरा पुरा सर financial control है now look at this very important thing सहीर सर मैंने बूला कि मैं audit करूंगा तो मैं यहाँ पर जो operational control से उसको टेस्ट नहीं करूंगा मतलब में simple सी बात है यह budget का controls को मैं टेस्ट नहीं करूंगा सहीए सर यह budget के controls को मैं टेस्ट नहीं करूंगा अभी सर मुझे देखना है production process में मान लिया मैंने सब financial है operational कुछ भी नहीं है तो सर यह पूरे financial controls में चेक करूंगा इसमें से जो भी operational रहेगा मान लो यह C8 operational है तो in that case now I do not need to tell this C8 का control यह control भी नहीं चेक करना है मुझे मुझे सिर्फ C9 करना पड़ेगा C8 का जरूरत नहीं है समझे अभी मुझे नेक्स बात करने है सर इत्ते सारे controls में कैसे चेक कर लो financials में भी काफी सारे controls से चलेगा भया अभी look at this very important thing भाई यह इत्ता बड़ा example क्यों दे रहा है इसका relevance समझ लो because इसके उपर case scenario बनेगा अगर advance question पूछ ले तो इसके उपर case scenario बनेगा now look at this यह जो मेरा revenue का control है यह बात करता है accuracy के risk के लिए यह c2 भी है यह भी बात करता है accuracy के risk के लिए और यह c3 है यह बात करता है मेरे cutoff के assertion के risk के लिए and other c4 वगरे कुछ भी ले लो सर यह cutoff and others के लिए बात करता है मान लो अभी समझ लो accuracy का control सर दो बार आता है मेरा accuracy के लिए मेरे से दो कंट्रोल्स है सभी मैंने देखा कि सर यह जो सीवन है यह प्राइमरी कंट्रोल मेंजर कंट्रोलच कि इस में काफी बड़ा सर प्रोसीजर फॉलो किया जाता है इसमें मेज़ोरिटी सर रिस्क मिडिकेट हो जाता है फिर सर जरुरत क्या थी सी टू की रखने की तो सी टू तो सर बस इसको सपोट करने के लिए रखा इट इस नॉट रिक्वाइड बेसीकली की सी टू होना चाहिए अनिवेज उससे टो सी टू स सपोट करेगा तो इस इस वडिए अन करनना शुरू करता हूँ पढ़ाइक करना शुरू करता हूँ पढ़ाई करना शुरू कर देता हूँ, देखता हूँ कुन से कुन से है, इसमें मैं identify करता हूँ कि कुन से मेरे key controls है, कुन से मेरे non-key controls है की मतलब the most important controls, important controls ठीके, और यहाँ पे supporting controls आते हैं, कोई minor supporting minor controls तो मुझे बोलो भाई, मुझे सभी controls का testing करने का जरूरत है, नहीं सर, मैं पहले check कर लूँगा कि C1 के से काम कर रहा है, अगर वो एकदम सही से काम कर रहा है, तो फिर मुझे C2 का check करने का जरूरत नहीं है सर, तो यह C2 में check नहीं किया, तो भी चलेगा, तो यहाँ पे I need to identify क कि मुझे कौन से control test करने कौन से नहीं करना है, सही है, कभी-कभी सर, आपको यह non-key भी check करना जरूरी पड़ता है, but majorly we focus on only the key controls, only the key controls, सही है, अगर यह fail हो गया, तो then we move to the second control, समझे, clear with this, तो this is what very important thing, चलो, फटा-फट देखलो, अभी यह कैसे हम identify करेंगे, इसका basis पे क्य क्या relevance रेता है, look at this, यह question बन सकता है examination में, इसलिए इतना time लिया, controls relevant to the audit, while assessing risk relevant to financial statement, जब मैं risk को assess कर रहा हो, तो कौन से-कौन से controls audit के लिए relevant रेते हैं, checking करने के लिए, TOC के लिए, वो कैसे identify करेंगे, पहले, key and non-key controls का difference, पहले sir, जब मैं बोलू direct impact आएगा, FSP key controls, जब मैं बोलो indirect impact आएगा, या sir, second minor control है, तो उसको बोलेंगे non-key controls, तो इसको और एक point धेन में रखलो, direct impact on FS, direct impact on FS, औरे ये नीचे आ गया, डूक लाए, direct impact on FS, फोटा time ले रहा हूँ, लिखने में time चला जाएगा, और इसका indirect sir, far impact, फटा दूर से impact आता है, far impact, indirect या far impact on FS, तो ऐसे controls का sir, मैं पहले, मेरा preference नहीं दूँगा, key controls को दूँगा, तो key controls में check करूँगा, now how to identify that, कौनसे कौनसे sir, मुझे selection करना है, कि कौनसे कौनसे controls test करूँ, तो which are the factors that will be relevant to be considered by the auditor, while selection of relevant controls, कि कौनसे relevant controls है, testing के लिए, उसका selection करने लिए, मेरे कौनसे कौनसे factors, मेरे judgment को matter करेंगे, पहला sir, materiality देखो, revenue का जो control में test करने जा रहा हूँ, उसमें देखो, materiality किता है, तो very material, presumed risk of fraud, presumed fraud risk के ना, presumed significant risk, तो अगर मैं भूलू sir, revenue का materiality है sir, मुझे इसमें देखना पड़ेगा, non-key का major identification, then significance कितना है, वो related risk का, accuracy के regarding है, बहुत ज़्यादा significance है sir, then size of the entity देख लो, बहुत बड़ा entity है, यार, वहाँ पे चेक करना चाहिए, next, nature of the entity including structure, कि जो entity में देख रहा हूँ, उसका nature क्या है, वहाँ पे मुझे ज़्यादा control stress करने की जरूवत है, क्या नहीं तो एक test किया, तो भी चल जाएगा, यह मैं देख पाऊंगा, then diversity and complexity of operations, जो भी business के operations है, वो कितने ज़्यादा diversified है, मतलब business के operations कितने ज़्यादा geographical locations में है, या sir, एक ही location में कितने अलग-अलग nature of products है, वो देखने पड़ेंगे, industry कौन से कौन से industries में काम करते हैं, या एक के करते हैं, डबल-डबल या कितने ज़्यादा industries, वो, complexity of operations इसके उपर depend करेगा, next, applicable legal and regulatory requirements, इनके लिए कुन से कुन से legal and regulatory requirements applicable है, अगर इंडेस applicable है, तो मतलब बड़ा entity है, सही है न, तो फिर अपने को पता लगएगा, कि भाई, यहाँ पे जो laws and regulations applicable है, वो severe है, तो यहाँ पे हम कोई risk नहीं ले सकते हैं, बड़ा risk है, बड़ा risk है, तो ज़्यादा control test करने पड़ेंगे, सही है, तो कभी-कभी non-keep test कर लेंगे, next one, nature and complexity of systems, look at this, पहले हमने देखा, nature of entity and complexity of operations, now we are looking at the systems, हमने देखा, कोई बंदा, अगर कोई business, tally use कर रहा है, तो इत्ता जदा complex नहीं है, बट अगर मैं मुलूँ, वही पे, अगर वो SAP use कर रहा है, तो complex system use कर रहा है, तो मतलब ज़्यादा risk हो जाता है, अगर complex system है, तो बंदा ज़्यादा risk कर रहा है, अगर ज़्यादा risk कर रहा है, तो sir controls को properly identify करना पड़ेगा, next, use of service organization, this is very important point actually, which is related to your essay number 402, 402 में बाट किया जाता है, service organization का, service organization मैंने आपको एकदम short में explain किया था, यह काफी important concept होता है, practical life में, तो मेरे regular class में इसके ओपर discussion किया था, एकदम चोटा सा बात कर लू, तो कभी-कभी business में कोई-कोई transactions, जैसे कि sir payroll का processing है, कि sir salary वगरे pay off करना है monthly basis पे, तो यह इसके लिए कभी employee hire नहीं किया जाते है, यहाँ पे अगर चार employees की जरूरत पड़ती है, तो company से दो employees को hire किया, और बाकी जो काम करने का responsibility हो, कही से outsource कर लिया, outsource कर लिया, सही है, कही से outsource कर लिया, अभी अगर ऐसा कोई outsourcing होता है, तो in that case, in that case, अगर ऐसा कोई outsourcing होता है, look at this, very important thing, तो यहाँ पे जाके आपने को देखना पड़ेगा, ऐसे 402, कि जिससे मैं outsource करा रहा हूँ, ऐसा entity, for example, Accenture, now Accenture provides the payroll processing services to various business organizations, practical life का example बोल रहा हूँ, तो Accenture जैसा company आपने सूचा नहीं रहेगा, कि payroll processing का भी काम करता है, बहुत सारे companies के लिए, तो now if Accenture is providing the same kind of services to the various organizations in the industry, तो in that case Accenture, मैं एकदम छुटे लेवल पर बोल रहा हूँ, और ज्यादा conditions रिते इसके हैं, तो यहाँ पे बेटा इसको बोलते है service organization, इसको बोलते है service organization, और यह service organization, अगर same services, सब भी organization को देता है, जिसमें से अपना एक organization है, this is our organization, तो now मुझे बताओ, मैं अपना auditor वहाँ उसको Accenture में भीजूँँगा, अगर मुझे process चेक कराना है, तो because ultimately मेरे यहाँ पे impact आएगा ना salary पे, तो यह process तो Accenture perform कर रहा है, अगर Accenture कर रहा है, तो मेरे auditor उदर जाएगा, यह company को auditor इदर जाएगा, यह इदर जाएगा, इसका auditor, इसका auditor, Accenture वाले auditor करके सब को काम पे लगा देंगे, क्या, एसा तुड़ी चलेगा, कि सब क्यों auditor उदर जाएंगे, नहीं, तो इसके लिए requirement आता है, इसे 402 का, जहाँ पे Accenture को, किसी और बंदे को अपॉइंट करना पड़ेगा, एक C.A.F.M. रहेगा, जो इनका Accenture का audit करेगा, for this service है, जो वो सभी को common provide करते हैं, कि Accenture, एसी services कितने अच्छे से provide करता है, और इस auditor को बोलते है, service auditor, इस auditor को बोलते है, service auditor, मतलब जो Accenture, जो service सबको दे रहा है, उस service को audit करने के लिए ये बंदा काम करेगा, now, सभी companies को उनके auditor भीजने की जरूरत नहीं है, now, ये सब के company के auditor, इस service auditor के audit report को, फिर ये service auditor, Accenture को एक report देगा, service audit report, और ये report फिर टाइप 1, टाइप 2, उसमें, अलग-अलग पाट आता है, ठीक है, old syllabus के जो बच्चे रहेंगे, उनको पता है, उनको 40 day applicable है, new course के लिए नहीं है, तो जब मैं यहाँ पे बुलू कि ये audit report देगा, तो now, this audit report will be used by every auditor of such companies, for the purpose of testing this payroll process, समझ गए, तो ये काफी important चीज होता है, service organization का, तो अगर मैं बूलू कि service organization का, अगर company use कर रहा है, तो in that case मुझे, ये controls, sir, कुन से select करने है, कुन से नहीं करने है, वो देखना पड़ेगा, वापे, सही है, next, performance of the control is a support to measure control, addition to the other control, और combine, तो मैंने अभी बूला ना, कि S1, control, C1 and C2, कि C2 जो रहता है, वो support के लिए है, सिर्फ, ये primary control नहीं है, सिर्फ C1 को support कर रहा है, तो इसे control को test करने की जरूरू थे, क्या, नई, sir, तो इसे control को test नहीं किया, तो भी चलेगा, आप सिर्फ C1 को test कर लो, अगर C1 में कुछ जोल मिला, deficiency मिला, तो फिर C2 को देख सकते हो, समझे, clear, तो ये होता है, बेटा, आपके examination के लिए, again, एक next important question, कुण से-कुण से irrelevant controls होते हैं, जैसे मैंने आपको बता है, certain operational controls, like budgeting का control, which does not have the direct impact on the financial statement, ये irrelevant control, ये test करने की जरूरूरत नहीं, inventory के, inventory का ज्यादा use हो रहा है, मतलब ज्यादा cost लग रहा है, तो अपने को क्या फरक पड़ता है, ज्यादा use हो रहा है, efficiency नहीं है, सर काम में, efficiency नहीं है, फिर अगर इसका material impact आएगा company के existence पे तो देन आपन देखेंगे, बट अपने को देखना पड़ेगा, material है या नहीं है, बट control test करने की ज़रूरत है क्या नहीं, ये कौन देखेगा, ये internal auditor देखेगा, internal auditor देखेगा, then generally are not the relevant control, सही है, तो मैंने बोला कभी-कभी अगर इसके वज़े से material impact आता है, तो फिर statutory auditor देखेगा, बट generally ये relevant control नहीं रहते है, look at the general word, generally relevant नहीं रहते है, ठीक है, चलो, next, ये हुआ बटा, काफी important point आपके लिए, I hope guys, अभी तक आपको एक दाम अच्छे से revise हो गया है, ठीक है ना, चलो, चलो बटा, next point करेंगे बात, अपन, controls over the completeness and accuracy of IPE, और source, now what is your IPE, IPE का मतलब होता है, information provided by entity, IPE का full form लिख लो, information provided by entity, और source data, तो अगर आपको याद है, ऐसे 500 का, जब हम audit evidence का revision कर रहे थे, तो चाप्टर नमबर 3 में, तो अगर किसी ने आपने नहीं देखा है चाप्टर नमबर 3 का revision तो उसमें cover हो जाएगा, चाप्टर 3 का revision अल्रेडी अविलेबल है YouTube चैनल पे मेरे, सही है, चलो बटा, तो मैंने आपको वही पे बताया था कि, जब हम relevance and reliability का testing करते हैं, in order to identify the sufficiency and appropriateness of auditividence, तो relevance and reliability में, reliability किस पर depend करता है, one of the point रहता है, completeness and accuracy of source data, सही है, तो आपे मैंने आपको एक example दिया था कि, data staging report, हम system से लेंगे, अभी वो data staging report, अगर में उस business पर कोई controls का performance हो रहा है, तो भाया, वो data staging report ही सही है या नहीं है, वो दिखना पड़ेगा, तो data staging report बनता कहां से है, सर, जैसा मेरा sales transactions move होएगा, जैसे मेरे sales transactions entity के record होंगे, उसके उपर data staging report बनेगा, उस basis पर, and data staging report के लिए, वो source data बनेगा, sales transactions का, तो अगर sales transactions ही complete नहीं है, और sales transactions complete है, मानलो, but accurate नहीं है, तो कैसे मेरा data staging report accurate रहेगा, तो now we need to check completeness and accuracy of the sales transactions, उसके बाद सर, हम data staging report का testing करेंगे, समझे, तो this is what you are testing over, what completeness and accuracy of the IPE, और the source data, अभी IP and source data में दोनों में थोड़ा difference होता है, source data मतलब हम किस perspective से use कर रहे है, कि जो भी हम use कर रहे है, उसका source क्या है, अभी उस source का completeness and accuracy चेक करो, जो मैंने आपको example बूला, data staging report के लिए, sales का transactions, पर जब मैं बूलू, IPE, तो IPE is the every, every damn thing which is provided by the entity for the purpose of audit, तो entity ने मुझे कोई general ledger extract दे दिया, GL का extract दिया, general ledger का extract दिया, transactions दिख रहे, that is also IPE, अभी वो general ledger का extract मुझे दिखना पड़ेगा, complete है या accurate है क्या, विकाज अगर वो incomplete रहा तो केसे मैं audit करूँगा, सही से, अगर वो complete रहा बट accurate नहीं रहा तो केसे मैं audit करूँगा, तो I need to test the completeness and accuracy of every damn thing that is provided by the entity to me for the purpose of audit, सही है, logical है, पिकाज मैं audit करूँगा, तो वो complete and accurate होना चाहिए, और both मुझे check करना पड़ेगा, management को पूछूँगा, वो बोल नेंगे, है sir complete है, उन पे rely कर सकते क्या, नहीं, अपने को check करके दिखना पड़ेगा, तो how we will check the completeness and accuracy, completeness के लिए हम देखेंगे कि वो मेरे financial statements के general laser के TB के साथ match कर रहा है क्या, तो मैंने बोला कोई मैंने general laser मांगा 1,2,3,4 GL का, 1,2,3,4 GL is the GL code, सही है, अभी ये GL code का मैंने उन से extract मांगा, उन्होंने मुझे कोई extract दिखना है, इसका मुझे completeness देखना है, अभी completeness के लिए देखूँँगा, ये table, ये जो extract दिया, इसका total कितना आता है, वो total मेरे trial balance से match हो रहा है, कि जिस trial balance से मेरा financial statement बनाए company का, सही है, अगर वो match होता है, तो मेरा completeness है, sir, अगर compensating effect रहा है, और match नहीं हुआ तो, तो वो तुझे identify करना पड़ेगा by performing analytical procedure, फिर monthly variance analysis कर द table लगा दिये excel में, जही है, वैसी चीज़े करके आप perform करोंगे, next is sir, completeness check कर लिया, complete है sir, but अभी accuracy के से test करेंगे, तो जो भी extract मिला, उसमें से कोई भी transaction उठा ले, और उसके supporting documents चेक कर ले तो, कि वो transaction का supporting documents से, वो transaction का data system में जो था, report में जो है, वो match हो रहा है, कि अगर हो र derive certain samples and samples के basis पे sir to testing करेगा, वो testing सही निकला, तो तुमान लेगा कि बाखी सब सही है, ऐसे 530 audit sampling, सही है clear with this, अभी ये samples कैसे derive करेंगे, कौन सा method use करेंगे, ये सब हम देखेंगे, ऐसे 530 के revision में, अभी यहाँ पे time लोंगा, तो फिर कतम ही नहीं होगा, ये chapter, because audit is almost everything is interrelated, मैं प अगर completeness and accuracy test करना है, तो उसके basis पे क्या-क्या controls है, entity के वो देखने पड़ेंगे, तो ensure the completeness and accuracy, तो मैंने बुला कि data staging report, that source data, sales transaction, इसका completeness and accuracy में test करूँगा, बट अभी entity के वो completeness and accuracy के लिए क्या controls है, अगर वो control सही चल रहे, तो फिर मेरे मेरे लिए तो सही बात है न, और व directly relevant, मतलब rely कर सकता हूँ data staging report पर, what I need to check, controls, cells के completeness and accuracy पर controls क्या है, वो control सही से है, क्या, वो अगर test करके हो गई, वो सही पता लगे, उसमें कोई deficiency नहीं है, तो I can rely on the data staging report and work on my OD procedure, ठीक है, यहाँ पर मैंने एक बड़ा example दिया है, जो मेरे regular class में बहुत detail में explain करता हूँ, अगर explain कर लिया, तो अभी तेड़ गंटा चला जाएगा, तो मैं एक्जांपल explain नहीं करूँगा, अभी जो मैंने आपको example दिया, वो examples आप consider कर सकते हो, चीक है, next point, controls over the safeguarding of assets, controls over the safeguarding of assets, कौन से कौन से होते हैं, सर, assets का safeguard करना है, मतलब assets को बचाना है, गलत तरीके से, यूज करने जो बनने को कोई system यूज करना है, और जो बनने का उसके system पर काम है, उसी को सिर्फ access दे दो, तो मतलब system का गलत यूज होगा ही नहीं, तो केसे करेंगे, like sir, उसमें password बना दो, username बना दो, limited relevant access दे दो, किसी specified relevant employees को, to the data and programs, कि सभी को access दे देंगे, तो फिल तो band मुझ नहीं है जिनको जरूरत है, उसी को सिर्फ access दो, limited access दो and restricted access दो, and उसको sir, restrict करो access को by using the passwords and username, सही है, अभी next exam के लिए important question बनता है, component of internal control, जिसमें से एक question पढ़ा था, आपके November 20 के examination में, सही है, November 20 के exam में इसके उपर एक question आया था, जो मैं बोलता हूँ आपको ये particular जो fifth point है ना, सिर्फ इसके उपर एक question आया था, सिर्फ देखो मतलब उन्होंने पूरे component of internal control पे question नहीं पूछा, उसमें से एक जो component is monitoring of control, उसके उपर question पूछा उन्होंने कि ये monitoring of control में क्या क्या होता है, तो अगर आपको समझ गया है, कि monitoring of control क्या है, now these are the summary notes ना, यहापे मैं पूरा आपका module नह होना है, now if you prepare for the components of internal control, तो भाई आप expect नहीं कर सकते कि सिर्फ components पे question बनेगा, you can expect कि उसमें से किसी एक इस पे भी question बन सकता है, समझ लिए बेटा, चलो, अभी mook करे, अगर हपन, अरे बहुत ही उपर आ गए रहे हम, एक मिनिट रुको बेटा, हाँ, चलो, सबसे पहला, components of internal control माने क्या सर, components of internal control मतलब simple सी बात है, सर, जब मैं बूलता हूँ, कि मेरे company में internal controls है, मतलब उसमें क्या-क्या-क्या-क्या-क्या, चिज़े cover होती है, उसके क्या-क्या बड़ी-बड़ी, सर तो मैं बहुत सारी चीज़े बुल सकता हूँ, बहु control environment look at this very important thing अभी आपको confusion हो सकता है control environment के control के components and then elements of control environment elements of control environment आगे आएगा यह मैं आपको बताऊंगा चलो सबसे पहले हम move करेंगे with this question components of internal control फटा फट से revise करते हैं components of internal control में 5 points पहला point control environment second point entities risk assessment process third point information system fourth point अपका आएगा control activity and then fifth point बनेगा monitoring of control अच्छे से देहन दो यह पूरा linked एक process है पहला मैंने बूला control environment मतलब कुछ नहीं जहाँ जहाँ internal controls operator बिजनेस में उसका environment के साथ सर कैसे बात करें environment दिखता थोड़ी है वाई सिंपल सी बात है environment बूलने का मतलब दिल से भाउना से बात करके देखो तो किसा समझता है आपको environment मतलब सर जो लोग control बनाए वो लोगों का mindset क्या था अगर उनका mindset गलत तरीके से बनाने का था तो अगर मैंने बूला कि मेरी इच्छा है बहुत गहन चक्ति है मेरी मुझे यह control बहुत अच्छा बनना है तो भाई वो control बनने का probability बहुत अच्छा है सही है तो आउगी है टूब जो मैं बूलता हूँ जो मैं बूला अभी आपको समझ रहा है मेरा बूलने का इच्छा मेरे मेरे कंट्रोल्स को मेरे कंट्रोल्स को establish करने की मेरी इच्छा यह सब matter करता है मेरे control environment में are you guys getting समझ रहा है control environment मतलब क्या this includes the governance and management functions उसके attitude अभी जो मैंने example दिया that is of attitude सही है ना मेरा attitude के साथ बनाने का awareness actions of tcwg अभी मेरा अवेर्नेस कैसे बता चलेगा बाई कुछ जोल हो रहा है मुझे दिख रहा है यार आखो के सामने जोल हो रहा है बड़ मैंने बोला जाने के छोड़ दे मेरे तोड़ी ना अब बागी मशीन है समझेगे आपको कि भाई मुझे क्या फरक पड़ता यह कंपणी मेरी तूड़ी ना है मैं काम कर रहा हूं इंप्लोई मुझे इंटिटी में इथिकल बिहेवियर मेंटेन किया जाता है क्या ओनेस्टी का कल्चर है या नहीं है क्योड़ीटर ने इस्टाब्लिश करना चाहिए समझ रहे हो तो इसके लिए वह कोई स्पिसेफिक इंस्पेक्शन वगर नहीं क्या नहीं तो उसको देखके पता लगेगा इस इंक्लिट्स और अब्जर्वेशन कवरेट पॉसीचर सही है इंक्वाइरी सही है ना तो यह आपको समझना है इस सब्सक्राइब करेंगे तो अपने को देखना है कि वह रिस्क कैसे असेस करते हैं अगर वह प्रोसेस फॉलो किया हुआ ही गलत हुरा है यह वो इतना प्रोपर नहीं है तो सर जोल बढ़ सकता है इंटर्नल कंट्रोल नहीं रहेगा तो तो इस इद वह रिस्क एसेस्ट्र करते है अगर वह प्रोसेस है तो देन सर कंट्रोल इंविर्मेंट अच्छा रहेगा सबसे पहले तो फिर वो प्रॉपर है या नहीं है वो देखो नेक्स्ट इस इसे सबसे पहले देखो कि प्रोसेस है क्या इंटिटी कोई प्रोसेस फॉलो करता है क्या जो वो रिस्क आइडेंटिफाई कर पाएंगे एंड इसका कोई प्रोसेस मैंजमेंट फॉलो करता है क्या अगर करता है तो उसके बाद में सिगनिफिकन्स देखो उसका कि कितना सिगनिफिकन्स है वो चीज़ and risk का significance देखो कि वो risk कितना important है जो उन्होंने identify किया उसके बाद में उसका occurrence का probability देखो likelihood उसका probability देखो कि वो risk कितना probable है कि occur होगा and decide करो कि उसके उपर हमने क्या actions करना चाहिए सही है next point the information system for the business process financial reporting and communication कि business में processes follow करने के लिए क्या-क्या IT system company use करता है उसके बाद में financial reporting के लिए कुण सा IT system use करता है and communication के लिए कुण सा system use करता है इसके उपर अपने देखना पड़ेगा कुछ significant app court deeds मतलब कुण से-कुण से significant app court deeds account balances से classes of transactions and disclosure से मतलब P&L and balance sheet के and notes to accounts के कुण से-कुण से important items है जिस पे यह चीज़ affect करता है तो मैंने बोला मेरे पास company में SAP है ओके यह जो SAP का system है इसमें revenue के सभी transactions process होते हैं revenue and expense के तो now I know कि this is the complex system अब यह complex system मेरे यह दो transactions को affect करने वाला है but payroll का transaction सीधर नहीं होता बोले payroll का transactions tally के थुरू होता है तो मुझे बोलो tally is not the complex system तो यहाँ पे मेरा जो risk है कहाँ पर बढ़ेगा payroll में या revenue expense में सर एपसलूट है revenue expense में मेरा risk ज्यादा रहे समझें तो यह चीज आपको कहाँ सी पता लगी by identifying the information system को understand करके कि कौन से कौन से अपकोड़ी relevant है important है उसके बदने process क्या-क्या follow होता है for such transactions and कौन से कौन से record document generate होते है यह समझना भी जरूरी है internal controls का तो this is very important component again first component मेरे साथ बोलोगे control environment second component इंटिटी का risk assessment process देना आता है information system क्या बोले information system कौन सा information system IT system entity use करता है और उसके बाद में आता है बिटा आपका next point बस चप्टर अभी खतम होने को है frustrated मत उना generated in such process कौन से data document इसमें generate होते है third point में आपका information system में उसके बदने कौन से financial reporting process use किया जाता है to prepare and present the financial statement financial statements को बनाने का responsibility किसका है वो कैसे बनाते है उसका process क्या follow करता है वो भी identify करेंगे and control surrounding the general interest यह सब चीज़े किसमें आएंगे information system for business processes financial reporting and communication समझ लिए यह पूरा चीज़ एक इसमें आने वाला है बहुत important point होता है यह statutory auditor perspective से because यह financial statement को measurely affect करता है समझे clear with this then next रता है control activities control activities मतलब simple सी बात है control क्या-क्या activities involved करते मतलब क्या-क्या चीज़े perform की जाते है कुनसी-कुनसी activity management perform करता है in order to establish that control वो होते है control activities तो पहला control activity sir authorization is the control activity की authorized करना then sir उसके बाद में performance reviews तो मतलब periodic basis पे कैसे sir control perform हो रहे उसका review करना भी बहुत important activity है because sir अगर review कर रहे हो तो indicate कर रहा है कि आपको बहुत इच्छा है कि आपके परफॉर्म हो बट जिस management को कोई लेना देना नहीं तो वह review नहीं करेगा अगर review नहीं करेगा तो अपने को समझ रहे है as an auditor कि इसको कुछ लेना देना नहीं है मतलब risk बढ़ रहा है समझ रहे हो तो यह समझना जरूरी है तो authorization then performance reviews then information process किसे होता है processing then उसके बाद में physical controls physically कुछ controls perform करना like physical verification then segregation of duty very important तो यह हुए control activities and the last one is monitoring of control very important thing कि how the company monitors the control now this monitoring of control is not from the auditor side one monitor करता है controls को management top management तो as an auditor we have to look at कि how top management is monitoring the controls कैसे उस controls को यह उन्होंने establish के design किये है उसको employee के से implement कर रहा है और maintain कर रहा है सही है वो monitor करना चुछी है on periodic basis this responsibility lies with the top management TCWC management of the integrity मुझे बोलो यह monitoring of monitoring of controls का process क्या एक ही बार का है क्या मतलब आज monitor कर लिया year के start में तो पूरे दो साल करने की अगले जरूरत नहीं है एक्साल करने की जरूरत नहीं नाई this is a continuous process उनको जब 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 frequently नोने करना चाहिए periodic basis समझ रहे हो तो this is continuous process इसका help क्या हुएगा यह help करेगा to assess the effectiveness of the controls कि इतने अच्छे से perform हो रहे effectively perform हो रहे है वो assess करने के लिए वो समझने के लिए management को इसका help होगा on the timely basis and इसमें आप internal audit functions को भी involve कर सकते हो अगर आपको जरूरत है तो समझें अगर आपको applicable है section 138 तो करवा नहीं पड़ेगा and second thing sir अगर आपको जरूरत है तो even if applicable नहीं है you can still involve the internal audit function to review these controls to monitor these controls समझ ले तो तीन major point monitoring of controls में सबसे पहला continuous process second point to assess the effectiveness of the controls performed in the entity यह help होईगा आपको assess करने के लिए and third point कि आप इसमें internal audit function को involve करा सकते हो अगर आपको जरूरत है तो are you guys getting ? आरे मुझे बूलो ना चरब तो यह components हमने देखे सबसे पहला component हमने देखा था control environment का उसके बाद में हमने control component देखा था sir next पहला entity का risk assessment process then उसके बाद में हमने देखा था information system कैसे रहता है then उसके बाद में देखा control activities कुन से कुन से होते है and the fifth point हमने देखा कि sir इसके regarding इन्होंने monitoring of control कैसे करते हैं करना जरूरी है तो यह 5 component देखेे इस में से जो पहला देखा था control environment वो control environment में क्या-क्य elements नहींत है अपने समझ ले 가운데 की control environment क्या है attitude है सहीए समझ dw तो उसका इछो क्या है attitude है वह देखना जरूरी है control environment के elements क्या है वो elements का next question औरहाए तो what are the elements of control environment, मतलब control environment में क्या-क्या चीज़े include होती है, पहला चीज, communication and enforcement of integrity and ethical value, we have saw this, कि भाया, control environment में अपने को देखना है, as an auditor, कि केसे ethical environment maintain हो रहा है, processes, ethically follow होते हैं, how that is that, how it is performed, कितना integrated है, सही, तो integrity देखना है, employees का ethical values केसे perform हो रहा है, उसका communication and enforcement, now who will be communicating this and who will be enforcing this, obviously sir, top management communicate करेगा सबको, तो we have to look at this, how top management is communicating these policies, how top management communicating the controls to the middle level and the lower level of management, सही है, to execute that, how top management is monitoring, how top management is actually forcing to ensure the ethical behavior in the organization, तो we have to look at that, ये include होता है, control environment में, next thing, commitment to the competence, कि उनका कितना इच्छा है कि competent बन्दे ये perform करे, अभी मैं गया एक company में, मानलो, मेरा company है, अभी मुझे, मुझे कुछ फरक नहीं पड़ता, now look at this, मेरा company मतलब इसका नहीं कि भाई, मैं उस company में employee हुमानो, कोई में employee हुमानो, मैं, actually तो मैं pay कर सकता हूँ, पचास हजार तो मैं किसी CA को recruit कर सकता हूँ, as an employee, but मुझे become को recruit करना, क्योंकि पैसा कम लेगा हूँ, become का बन्दा, फिर अभी मुझे बोलो, जो काम करवाना है, audit करवाना है मानलो, तो become का बन्दा कर पाया, नहीं हा, competent नहीं हो बन्दा, तो I should recruit CA, charter accountant, अगर सर में competence को दहनी ना दू, तो यह क्या करेगा, यह मेरे business की band बचा देगा, मेरे control environment की band बचा देगा, and that's why, how I am looking at competence, competence को मैं कितना सर इज़्जत दे रहा हूँ, वो देखना जरूर है, and this is what involved in your competitive, sorry, control का environment, समझ रहे हूँ, पहला, मैंने देखना है मैं कैस से communicate करता हूँ, enforce करता हूँ, integrity and ethical values in my business organization, second मुझे देखना है कि commitment कितना है, मेरा towards the competence, third मुझे देखना है, कितना सर्फ TCWG involvement होता है, participation होता है, मतलब मैं अभी as an auditor बात करना, अभी मैं auditor करके देखू, मैं जब audit कर रहा हूँ, तो मुझे देखना है, control environment कैसे कामकर का, तो उसमे मैंने देखा कि भाई TCWG promoter है, वो कभी communicate ही नहीं करते है, वो कभी किसी से बात ही नहीं करते है, वो आते, code pen, pain क्या, पटा-फट से चले जाते है, 10 मिनिट में चाहिपानी नस्का करके, तो सर अपने को पता ही है, कि भाई ये environment में TCWG is not taking active participation in to maintain that environment, basically, समझ रहे हो, तो अग इसर लोगर लेवल of employees and middle level of management को पता ही नहीं कि, how their boss, how that partner, basically, how that promoter is expecting from their side, सही है, केसे expect कर रहे है, उनको पता ही नहीं चलेगा, जब तो को communicate नहीं करेंगे, तो this is very important thing, कि how TCWG, how top management is taking active participation to maintain this ethical behavior, to maintain the control environment strong, to maintain the control system inflow, समझ रहे हो, तो participation by TCWG, independence of those experience and extent of involvement, अपनने चब बात की, वो इस point पे की, extent of involvement, अभी उनका experience कितना है, independence कितना है, वो अपने को देखना पड़ेगा, as an order, then management philosophy and operating style, ये तो भाई दिख के पता लग जाता है, बहुत careless बंदा है, जो MD के चैर पे बेठा है, कुछ काम नहीं गरत operating style, we already know, by observing, we can check out this, and how, what is his philosophy, so when we go to discuss with him, in his cabin, तो let's say, उसके cabin में मैं जाके बात कर रहा हूं, उनसे और मुझे पता लग रहा है, ये बंदा तो बहुत अलगी तरका है, बंदा जिस वे में सोचता है, अगर उसने इस business में इसे apply कर रहा है, तो business के band वजनी है, तो we will be able to understand the philosophy, will be able to understand his operating style, ये एक major part करता है आपके control environment में, तो अगर मुझे कोई जोल लगा इस particular चीज में, तो मुझे क्या पता लगेगा, कि मेरा control environment weak पढ़ रहा है, अगर control environment weak है, तो मेरा internal control system उस business का weak रहेगा, समझ रहे हूं, and internal control system अगर मुझे weak लग रहा है, तो भाई, मेरा reliance on controls कम हो जाएगा, मैं कम rely करूँगा, ज्यादा rely नहीं कर पाऊँगा, next point, organization structure के साए, कितना ज्यादा organization structure है, बड़ा है, छोटा है, कैसे वो matter करेगा, then assignment of authority and responsibility, how the company is assigning the authorities and responsibilities to different employees, this is what matters in control environment, and the last point, HR policies and practices, कि how the human resources are actually recruited, कैसे HR के बंदे recruit करते है, उनके policies क्या है, practices के जाए, कितने rude है, कितने अच्छे तरीके से करते है, सरी है, ओ सब चीज़े matter करेगी, control environment, समझ रहे हो, so these are what your elements of control environment, I hope guys, you are very much clear with this, है न, important part है, अच्छे से धान में रखोगे, now, next point पे, आपको usually MCQ आने का बहुत probability है कि evaluation of internal control, कि internal controls को कैसे evaluate करोगे, using four things, जब जब भी आप internal controls को evaluate करोगे, तो चार चीज़े आपके लिए matter करते हो, चार चीज़ों का आप use करोगे, सबसे पहली चीज़े जिसका आप use करोगे, उसको बोलते है narrative record, narrative record कुछ नहीं, भाई, simple सी बात है, जो भी company का process है, वो process का detailed description, म what is narrative record, detailed description of the procedure, but sir, इतना detail पढ़ने की इच्छा नहीं होती, 40 page का sir, एक process है, पुरा revenue का, किसे पढ़ेगा कोई बंदा, वो रोज जाएगा 2 pages पढ़ने के बाद, तो now sir, अगर मैं बोलू कि मुझे, अगर detail में पढ़ना है, क्यूंकि मुझे detail में देखना है, कहाँ पे जो ले पास, तो वो है बेटा, आपके पास flow chart, look at this, वो है आपके पास flow chart, दो मिनिट हो जा, यह कुछ तो जोल हो रहा है, हाँ, वो है आपके पास flow chart, flow chart क्या होता है, flow chart is the graphical representation, look at this, very important thing, flow chart is the graphical representation of the process, तो मतलब पहले narrative record में detailed description दे दिया, उसके, उसके through his narrative record के base पे यह graphical representation बढ़ा है, क कुछ छोटे इसमें सर पता लग रहा है कि कहा से क्या चीज़े move हो रही, तो that graphical representation is very important thing, which you can use, तो इससे आप process समझोगे, and then उसके बाद narrative record में detailed understanding करोगे, and risk for recall होगे, then some, then next point होता है, checklist, checklist is very common thing, आपको समझ जगया होगा, कि checklist नाम से ही क्या होता है, एसी चीज़े है कि यह process perform करते समय, यह 5 चीज़े ensure करने चाहिए उस employee ने, क्या बोला, यह 5 चीज़े ensure करने चाहिए, अभी यह usually auditor के इसमें कैसे काम करता है, audit firm में, मैं यह बोला कि मैंने revenue का audit करना है, अभी revenue के audit करते समय, I need to ensure this 5 audit procedures I need to perform, तो जैसे ही मैं एक एक procedure करता इसे ही मैंने परफॉर्म किया, यह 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 मैंने परफॉर्म किया, जैसे ही मैंने सब चीज़े परफॉर्म किया, यह सब हुआ चेकलिस्ट वाला, समझ रहे हो, these are the check points to ensure कि whatever we supposed to do we have done everything in line with that checklist next thing sir अगर मैं business के अंगल से बात करूँ तो business organization में checklist कैसे काम करता है तो यह revenue का process है जो business ने follow करना है employees ने follow करना है सही है अभी यह process follow करते समय employee को बोला है भाई तुमें यह process इंप 5 steps में करना है step 1 step 2 step 3 step 4 step 5 now this is what it will act for them 5 step का checklist समझ लिए तो sir then questionnaire क्या होता है questionnaire एक question based form रहता है क्या रहता है sir उसमें मैंने बोला sir एक कोई ऐसा form है जहाँ पर मैं बोला कि in days का sir में कोई checking कर रहा हूं मुझे information चाहिए उनके तरब से तो मैं inquiry को audit procedure करने गया अभी यह questionnaire को किसको देता है यह usually sir देता है auditor to the management auditor देता है management को auditor will give this checklist to management क्यों sir अभी मुझे इंडेस के compliance के उपर इनसे कुछ sir questions पुछ रहे हैं तो इसके बजाए में क्या करूँ मेरा time चला जाएगा वो भी time तो मैं उनको पहले questionnaire देता हूं जहाँ पर मैं उनको कुछ questions पुछूंगा one two three four five ऐसे कुछ sir questions का list है जिसमें वो s no करके दे देंगे यह उनको applicable है यह नहीं है ऐसा वेसा and then उसके बाद में sir उसको थोड़ा briefly करेंगे जहाँ पर भी जरूरत रहेगी reasons के साथ वगरे and then based on that I can take a further call and discuss with the management यह होता है questionnaire यह हुआ questionnaire समझे clear with this are you guys clear with this checklist वगरे क्या होता है समझे आपको तो यह चार चीज़ों के business पर आप internal controls को evaluate कर जो पहिला चीज़ से narrative record then checklist then questionnaire then flow chart flow chart से आप समझ लोगे कि एक overall go through कर लोगे process का then detail description से आप पूरा detail में समझोंगे उसके बाद में आप questionnaire पूछोगे जो भी questions आपको पूछने management को और समझने के लिए वो questionnaire के तो आप पूछोगे and उनसे जो management जो checklist follow करता है in order to ensure that process get done in line with what they supposed to do management ने जो process बनाए हुआ है भाई वो process में इत्ते steps include उते 12345 तो यह 5 process कैसे employee follow करता है तो उसके लिए management ने चेक्लिस बनाए ही वो हम उसे लेंगे और यह चारों के business पर विल evaluate the control कि वो सही है जा नहीं है आरे वाइस गेटिंग आरे मुझे पूलो ना एकदम सही है बिटा चल्ट नेक्स पॉइंट अभी हम पढ़ेंगे benefits of IT in the entities internal control very very common question है एकदम एकदम easy question है कि sir IT का क्या-क्या benefit होता है entity के internal control में sir simple बात है IT के बज़े से बहुत सारे volume of transactions को हम एकदम easily simply sir process कर पाएंगे then time come लगेगा availability बहुत बार रहेगा sir जहाँ पर भी जाओ sir I'll be able to access that data accuracy बहुत ज़्यादा रहेगा even if sir उसमें human involvement अगर human ने input दे दिया तो output तो सही निकलना है input सही रहेगा तो दिन उसके बाद में additional analysis कर पाएंगे because अगर आप excel में कोई table बना हो table के वैसे पर pivot table graphs you can make up thousands of things यह न तो उसमें बहुत सारी चीज़े आप कर सकते हो then sir आप performance identify कर पाऊगे monitor कर पाऊगे entity का so enhance the ability to monitor the performance of entities activities and policies and procedure कैसे काम कर रहे then reduce the risk that the controls will be circumvented circumvented मतलब controls follow नहीं होंगे इसका risks are कम होगा because system ने अगर एक बार बोला है कि भाई यह चीज़ करनी है तो करनी खतम जब तक आप वो चीज़ करोगे नहीं control perform नहीं करोगे तब तब system आगे नहीं बढ़ने वाला इसको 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 इसका ही access रहेगा पहले इसका उसको second, third and fourth का access नहीं रहेगा क्यों because हर एक system को अलग username and password है जो उन बंदों को ही applicable रहेगा तो यहाँ पर effective SOD कर रहे है sir हम क्यों? because using this system using this system तो यह फाइदा होगा sir इसलिए यह IT का benefit काफी जदा होईगा जब entity को internal control system को strong करना है business में are you guys getting? अरे मुझे बोलो ना यह risk वाले जो दो question थे भिश में वो question अल्रड़ी अपन पहले पार्ट में cover कर चुके है अभी बढ़ेंगे हम almost last part section 138 internal audit internal audit काफी easy है बटा अभी ध्यान रख लो internal audit किसको applicable हो था यह limits याद रखने पड़ेंगे अच्छे से ध्यान रखो एकदम easy limit है याद रखने के लिए मैंने आपको गुला है सबसे पहले section 138 बात करता है internal audit के regarding किन-किन को mandatory रहेगा उसके बारे में next internal auditor किन-किन ने रखना है सबसे पहले सर लिस्टेड कंपनी mandatory अभी इसमें ध्यान दो लिस्टेड कंपनी होने के बाद unlisted companies में आपने चार नंबर याद रखने है 25, 50, 100, 200 सरे एकदम easy याद रखने के लिए कैसे 25 लिया पहले base याद रखो उसका double करो 50 उसका double करो 100 उसका double करो 200 समझ लिए चलो 25 माने क्या 25 करोड 25 करोड सब numbers करोड में है 25 करोड मतलब कुन सा यह होता है outstanding deposits का यह होता है outstanding deposits का 50 नंबर किसका 50 करोड यह होता है paid up share capital का 100 करोड माने borrowings का और सबसे बड़ा नंबर जो रहता है वो रहेगा आपका turnover का अभी next point आता है जब भी हम यह चीज़े लेंगे तो इस more than equal to only except borrowing borrowing के case में सिर्फ वो more than रहेगा more than 100 करोड बाकि सब चीज़ों में more than equal to रहेगा समझ लिए आपने borrowing छोड के सभी चीज़ों में more than equal to रहेगा सिर्फ आपको इसमें borrowing में loans and borrowings में क्या रहेगा more than देगा मतलब सर अगर मैं बूलू किसी कंपनी का borrowing होका या 101 करोड 101 करो तो internal audit is not applicable क्यों because all these conditions are or इसमें से कोई भी एक condition fulfill हो गया तो internal audit applicable है तो सर जब मैं बूलू इनका borrowing 100 करोड का था बट सर बाकि कोई भी condition fulfill नहीं हो रहे तो अच्छी बात है internal audit not applicable बट borrowing 100 करोड का है बट paid up share capital पचास करोड एन उसके उपर चला गया तो चलेगा सा तो internal audit applicable हो जाएगा और turnover 200 करोड और उसके उपर हो गया तो applicable हो जाएगा अभी यह सब चीज़े कब की देखनी है या आपने क 21 22 के लिए देख रहे हो internal audit applicable है या नहीं है internal auditor appoint करना तो आपको देखना पड़ेगा यह सब लिमेट्स ऑफ 20 22 2221 देखना पड़ेगा और जब मैं बोलू मैं balance sheet के कुछ items देखूंगा मतलब सर deposits उसके बाद मैं paid up share capital borrowings तो यह मुझे देखना पड़ेगा as on this 31st March समझ रहे हो देखूंगा paid up share capital तो मैं 31st March का देख लूँगा बड़ जब मैं deposits और borrowings देखूंगा तो यह deposits और borrowings के लिए मुझे सिर्फ 31st March का नहीं देखना है during the year at any point of time इत्ते सब points आप याद रखोगे during the year at any point of time मतलब सर 31st March को limit exit नहीं हो रहा 31st March को deposits मेरा 25 या उससे कम है 35 से कम है 31st March को मेरा borrowing 100 या उससे कम है समझे बड़ सर मेरा एक बिचमे दीन था 25 जून जिसके एक की दिन में मैं 110 करोड का loan ले लिया भाई तुझे सब points है सर अभी यह हुआ unlisted public company के लिए what about the private company private company में कुछ नहीं करना यह लास्ट वाले दो condition exactly वेसे के वेसे आपको apply करने तो यह दो condition ही सिर्फ private company के लिए रहेंगे लास्ट वाले 200 कोरोड एं 200 कोरोड मतलब सिर्फ यह दो condition जो है 200 कोरोड वाले एंड उसके बाद 100 कोरोड का कि दर गया यह वाला यह दोनों चीज़े सिर्फ private company को applicable होगी बाकि दो चीज़े पेड़ अप शेयर कापिटल नहीं होगा प्राइवेट को समझें अब यह इंटरनल ओडिटर को कौन इंटरनल ओडिटर ब इंटरनल ओडिटर यह आपका बनता है सर में और में नौट भी एंप्लाइव दे कमपनी इस विल बी और करेक्ट और इंटरेक्ट कोश्चन सही है दो माग के लिए तो अच्छे से याद रगना सेक्शन 138 का रेफरेंस दे देना देन उसके बाद में इंटरनल ओडिटर के क्या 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 काम रहते है क्या क्या उसका स्कोप रहता है काम का और बजेक्ταिव्स क्या हो रहते हैं इसे 110 यह 40 चीज़्ीघे दी हुई है सर 4 चीज़े नहीं बोल सकता तीन चीज़े हैं सरर चार चीज़े हैं अच्छे से दन रखो कोई भी governance के regarding activity है internal audit function काम कर सकता है कोई भी risk management के regarding activity एं इंटर्ण audit function काम कर सकता है औन कोई भी सर internal control के regarding activity है वहाँ पर internal auditor काम कर सकता है examination करना financial and operating information का मतलब fs का examination करना सही से किया या नहीं वो भी internal auditor कर सकता है review करना operating activities का and review करना compliance with laws and regulation यह भी internal auditor कर सकता है यह objectives and scope अच्छे सी याद रखना यह तीनों चीज़ है and तीसरे इसमें 4 functions ओके यह important चीज़ है चलो बेटा लास के कुछ important point बचा है एकदम अच्छे से द्यान दिदू सही है आई एफसी internal financial control जिसके regarding मैंने बात कि आपको को specified class of companies को जो according to section 143 subsection 3 उसके हिसाब से को specific auditor को मतलब specific class of companies में audit report में इसका specific opinion देना mandatory हो जाता है को specified class of companies को तो सबसे पहले समझ लेते है कि सर opinion किसके उपर रेता है that opinion is on the IFC internal financial controls तो सर एक बोला जाता है ICOFR तो इन दोनों में difference क्या है IFC माने internal financial controls तो simple सी बात है यह control activities है कोई control बोलू revenue का तो IFC है बट सर यह control पे opinion देने का जो requirement दिया section 143 subsection 3 ने auditor को इस reporting requirement को बोलते है ICOFR मतलब internal controls over financial reporting तो simple सी बात है IFC are the controls यह control activities है while your reporting requirement is your ICOFR समझे तो इन दोनों का difference का question भी आपके examination में बन सकता है अच्छे से दान देना सबसे पहले देख लेते है IFC का definition क्या है according to section 134 subsection 5 clause E of companies दो जाते है sir clause वगर याद रखने चरुवत बिल्कुल भी नहीं है बेटा अगर आपको सिर्फ section नमबर यादे तो रख लेना कोई tension नहीं मैंने बोला sir अगर section नमबर भी याद नहीं है तो फिर भी कोई tension देने का बात नहीं आपने language कैसे यूज करना examination में अगर आपको सिर्फ section नमबर यादे 134 तो आपने as per relevant clause and subsection of section 134 अगर सिर्फ section नमबर भी याद नहीं है तो as per relevant section as per relevant provisions of the company's act 2013 इसे आप लिखोगे समझे as per relevant provisions of the company's act 2013 यह applicable होता है अरे समझ रही क्या आपको as per relevant provisions तो सबसे पहले as per relevant clause of section 134 of the company's act of the company's act 2013 answer नीचे अगर आपको section नमबर याद नहीं तो as per relevant provisions of the company's act 2013 दिन आगे provision लिख दोगे provision लिखना जरूरी है सही है clear with this वो नहीं बोल सकते कि sir वो याद नहीं फिर मार्क गबाने पड़ेंगे चलो अभी यह प्रोविजन definition देखलो sir internal financial control मैंने आपको बता दिया control procedures होते control activities होते है तो यह procedures क्या बोलते है control procedures these are the policies and procedures which are the adopted by company very first important thing for ensuring orderly and efficient conduct of its business including adherence to the company policies second the safeguarding of assets third prevention and detection of fraud and errors fourth the accuracy and completeness of the accounting records and last one timely preparation of reliable financial information तो यह 5 objectives के साथ sir internal financial controls policies and procedures जो company adopt करता है उसको बोलते है IFC clear with this अभी यह explain करने में time नहीं लगाऊंगा because एकदम ईजिए यह अल्रेडी अपन कवर कर चुके है सही है अभी section 143 sub section 3 क्या बोलता है this requires the auditor reports to state whether the company has a adequate internal financial control system in place or not as well as operating effectiveness of controls तो मतलब सिर्फ design and implementation करके मतलब है क्या नहीं उसको maintain भी करना पड़ेगा उसका OE testing भी अपन करते हैं पहले वाले पाट में मैंने आपको detail में समझाया था यह अभी IFC and ICOFR में क्या-क्या difference रहता है IFC is nothing but what the definition has mentioned तो यह policies and procedures है and ICOFR reporting requirement है sir यह policy procedure नहीं बोलता है उन policy procedure के ऊपर reporting करने का requirement section 143 subscription 3 ने जो दिया उसको बोले sir ICOFR so this is the reporting requirement to auditor to express an opinion on the effectiveness of an entity's internal controls over financial reporting such opinion is in addition to or distinct from the opinion expressed by the financial statement auditor on the financial statement मतलब जो आप audit report दोगे न जो इसे 705 का opinion दोगे उसके addition में sir यह opinion रहेगा समझ रहे हो तो यह अकेला sir ऐसा opinion नहीं है कि जो इसे 705 के सबसे आ जाएगा no 705 का तो financial statement का opinion अलगी रहेगा यह controls का opinion अलग रहेगा IFC का समझे because IFC का opinion सबको applicable ही क्या नहीं but controls का sorry IFC का opinion सबको applicable ही क्या नहीं but financial reporting का जो opinion है financial statement का वो सबको mandatory applicable है उसमें कोई sir आपको कोई specified class of companies नहीं वो सबको applicable है अर्यवाइस गेटिंग शर्ग तो यह था पिटा आपका last point with respect to internal controls of chapter number four सही है तो पहले पार्ट में हमने risk assessment कवर कर लिया यहाँ पे हमने internal controls कवर कर लिया लगबक सर दो डही गंटे का डही गंटे का यह हो जाएगा revision video इसको अब parts parts में bifurket कर सकते हो and basically आप इसको speed पर भी देख सकते हो बाद में एक बार पटाफट अच्छे से देख लेना बड़ा चप्टर था इसलिए अभी इसके जो कुछ icic illustrations है वो मैंने already icic SM में काफी सारे बार ऐसे होता है कि इसमें और भी कुछ पेज़े से नीचा पाच्छे पेज़े से अच्छे लेस्टेशन से वह मैंने यहाप एड़ने किया है बड़े नोट्स अल्रेडी आपको मिल जाएंगे मेरे एंड्रोइड आप में है ना जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है प्लीज लाइक इस वीडियो शेर इस वीडियो आपका जितना सपोर्ट बना रहेगा उतना मुझे एल्प होगा आगे बढ़ने में आपको जितनी ज्यादा माक्सिम्म सर्विसेज प्रॉइड कर पाऊंगा वो डिपेंड करेगा आपकी सपोर्ट के उपर ही ना जित्ता ज़दा आप सपोर्ट करेगा उत्ता ज्यादा मुझे इनर्जी मिलेगी कि मैं आपके लिए काम कर सकूँ और आइकन प्रॉवाइड यू दा बेस्ट